Hello, good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किन परिस्थितियों में हुई और इस व्यवस्था के क्या गुण थे, क्या दोष थे, इन सभी बातों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको अच्छे से बताया था कि भाई बंगाल में जो द्वैध शासन है ये किसने स्थापित किया था, द्वैध शासन है वो होता क्या है, इन सभी बातों के बारे में बताया था। तो पहले वाले वीडियोस को यदि आप लोग देखोगे तो आपको मतलब इतिहास विषय से संबंधित काफ़ी जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो देखिएगा, दोहरे शासन का मतलब है दो संस्थाओं द्वारा शासन स्थापित करना, ठीक है। तो देखिएगा, बंगाल में क्या होता है कि क्लाइव के शासनकाल में जो मतलब जो बंगाल में जो शासन व्यवस्था वह दो प्रशासनों के अधीन हो रही थी। जैसे कि मुगल शासन पद्धति के अंतर्गत बंगाल सूबे का शासन दो भागों में बंटा हुआ था, दीवानी शासन और निजामत, ठीक है। दीवानी शासन के अंतर्गत कर वसूली और दीवानी न्याय का कार्य सम्मिलित था, ठीक है। और निजामत, इसमें शांति व्यवस्था और बाह्य आक्रमण से रक्षा और फौजदारी न्याय के कार्य शामिल थे। और जिन दिनों मुगलों की केंद्रीय सत्ता प्रबल रही, बंगाल के सूबेदारों के पास निजामत के अधिकार ही थे, जबकि दीवानी शासन के लिए मुगल बादशाह अपनी तरफ से पृथक दीवान की नियुक्ति करता था, ठीक है। और जब बंगाल का सूबेदार केंद्रीय सत्ता से स्वतंत्र हो गया तो उसने निजामत और दीवानी दोनों अधिकार ग्रहण कर लिए। फिर भी सैद्धांतिक तौर पर दीवानी के अधिकार वह अब भी मुगल बादशाह के नाम पर ही मतलब करता था। और जब मीर जाफर की मृत्यु हो जाती है तो उसका पुत्र नज्मुदौला है वो बंगाल का नवाब बनाया जाता है। और कंपनी ने शिशु नवाब पर एक नई संधि थोपी थी। कौन सी कंपनी? ब्रिटिश जो कंपनी है उसने। और इसके अनुसार मतलब कि तिरपन लाख रुपए वार्षिक के बदले में जो निजामत का अधिकार है, निजामत का अधिकार मतलब शांति व्यवस्था है, बाह्य आक्रमण से रक्षा है, फौजदारी न्याय के कार्य हैं, ये मतलब जो निजामत का अधिकार था ये कंपनी ने क्या किया, नज्मुदौला से मतलब प्राप्त कर लिए थे, ठीक है। और तिरपन लाख रुपए उसको दे दिए थे। अब जो नज्मुदौला था उसको केवल शांति व्यवस्था के लिए आवश्यक सेना रखने की ही अनुमति दी गई थी। नवाब के अधिकारियों की नियुक्ति और नियंत्रण का अधिकार भी कंपनी ने अपने अधिकार में ले लिया था। नवाब द्वारा निजामत के अधिकार त्यागना वस्तुतः है बंगाल में ब्रिटिश शासन की स्थापना की दिशा में महत्वपूर्ण कदम था, ठीक है। और इसी प्रकार से जैसे कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कंपनी को मुगल बादशाह की तरफ से बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी भी प्राप्त हो गई थी, ठीक है। तो दीवानी और निजामत एक तरह से देखें तो दोनों ही अधिकार किसके अंदर आ गए थे? ब्रिटिश कंपनी के अधीन आ गए थे और नवाब एक तरह से कठपुतली बन गया था इन लोगों का, ठीक है। और ये व्यवस्था क्लाइव के काल में हुई थी। तो इन्हीं सब बातों के बारे में, इसी व्यवस्था के जो गुण थे, दोष थे, इन्हीं सब बातों को हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिएगा बंगाल में द्वैत शासन। तो 20 फरवरी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को नज्मुदौला के साथ की गई संधि के अनुसार अन्य बातों के अलावा एक बात यह भी थी कि बंगाल का प्रशासन एक नायब सूबेदार के द्वारा चलाया जाएगा। इसकी नियुक्ति वह ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी और उसकी बिना अनुमति के उसे हटाया भी नहीं जा सकेगा। इस प्रकार बंगाल की रक्षा का नियंत्रण भी अंग्रेजी सेना के अधीन में आ गया था, ठीक है, अधिकार में आ गया था। अब तो अपने आंतरिक और बाह्य सुरक्षा के लिए नवाब अंग्रेजों के ऊपर निर्भर हो गया था। दीवान के रूप में कंपनी राजस्व इकट्ठा करती और नायब सूबेदार की नियुक्ति करके बंगाल के प्रशासन भी अपना अधिकार रखती थी। यह नायब सूबेदार एक ही व्यक्ति होता था जो नायब दीवान के रूप में जो राजस्व इकट्ठा करता था और नायब सूबेदार के रूप में बंगाल का प्रशासन चलाता था। भारतीय इतिहास में यही व्यवस्था द्वैध शासन के नाम से विख्यात है, ठीक है। नवाब के हाथ में प्रशासन का उत्तरदायित्व केवल नाम मात्र के लिए था, क्योंकि प्रशासन में काम करने वालों की नियुक्ति अंग्रेजों द्वारा की जाती थी। नवाब केवल नाम मात्र का शासक था, उसको तिरपन लाख रुपए वार्षिक पेंशन दी जाती थी। बंगाल में वसूल किए गए राजस्व में से प्रशासन का व्यय तथा नवाब की पेंशन काटकर जो धन बचता था वह कंपनी के कोष में जमा कर दिया जाता था। इस प्रकार इस द्वैध शासन प्रबंध के द्वारा समस्त सत्ता अंग्रेजों के हाथ में आ गई थी, ठीक है। तो देखिएगा द्वैध शासन व्यवस्था के कई लाभ भी हुए, जैसे कि कंपनी के कार्य भार का हल्का होना, ठीक है। तो कंपनी ने प्रशासन का कार्य नवाब को दे दिया और स्वयं दीवानी का कार्य अपने हाथ में रखा। इससे कंपनी का कार्य भार वह है हल्का हो गया। भारतीय कर्मचारियों की नियुक्ति, तो अंग्रेज कंपनी को शासन संबंधित कार्यों का ज्ञान नहीं था, इसलिए कंपनी ने मालगुजारी वसूल करने और न्याय व्यवस्था के लिए भारतीय कर्मचारियों की नियुक्ति की। इसका परिणाम ये हुआ कि कंपनी को भारतीयों का सहयोग प्राप्त हुआ, ठीक है। विदेशी जातियों की ईर्ष्या से मुक्ति, अंग्रेजी कंपनी ने बंगाल का समस्त शासन अपने हाथ में नहीं लिया, जिसके फलस्वरूप उसे विदेशी शक्तियों जैसे कि फ्रांसीसी थे, डच थे, इनके विरोध का सामना नहीं करना पड़ा, ठीक है। अंग्रेजों के उद्देश्यों की पूर्ति, अंग्रेजी कंपनी इस द्वैध शासन के माध्यम से ये सिद्ध करना चाहती थी कि वे भारत के व्यापार के लिए ही आए थे, न कि साम्राज्य स्थापित करने, ठीक है। द्वैध शासन के परिणामस्वरूप वे अपने इस उद्देश्य की पूर्ति में भी सफल हुए थे। आर्थिक स्थिति में सुधार, तो द्वैध शासन व्यवस्था से जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो गई। कंपनी को सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर ईस्वी के बीच बंगाल और बिहार से लगभग तीन करोड़ रुपए मालगुजारी के रूप में प्राप्त हुए।
अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना, तो द्वैध शासन व्यवस्था से भारत में अंग्रेजी साम्राज्य की नींव मजबूत हो गई। अब बंगाल का नवाब नाम मात्र का शासक रह गया और शासन की समस्त सत्ता अंग्रेजों के हाथ में आ गई थी। ठीक है, तो ये तो मतलब हुए थे द्वैध शासन के लाभ। अब हम देखेंगे द्वैध शासन व्यवस्था के दोष क्या-क्या थे। तो केंद्रीय सत्ता का अभाव होना, द्वैध शासन व्यवस्था ने बंगाल में दो शक्तियों का प्रभुत्व स्थापित कर दिया, परंतु जो सुदृढ़ केंद्रीय सत्ता का अभाव हो गया था। कंपनी के कर्मचारी नवाब के आदेशों एवं कानूनों की जरा भी परवाह नहीं करते थे, जिसके परिणामस्वरूप नवाब की जो प्रशासन व्यवस्था वह बिल्कुल एकदम से कमजोर हो गई थी और चारों ओर क्या होता है, अराजकता फैल जाती है। ठीक है, कम किसानों का आर्थिक शोषण होना, तो किसानों का आर्थिक शोषण तो होगा ही होगा। इसमें मालगुजारी वसूल करने में अधिक निर्दयता से काम लिया जाता था। क्यों? क्योंकि वो लोग तो यहाँ से कोई वो तो है नहीं अंग्रेज़ की भाई यहाँ के लोगों से कोई अच्छी भावना रखेंगे, हमदर्दी उनको होगी, तो मतलब उनको था यहाँ से लोगों से जो किसान लोग थे उनसे ज़्यादा से ज़्यादा कर प्राप्त करना। इससे क्या है कि किसानों की जो आर्थिक स्थिति है वह बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी, उनका आर्थिक शोषण किया गया था। और कंपनी की शोषणकारी नीति, कंपनी को हर समय धन की आवश्यकता पड़ती थी, इसलिए वह कठोरतापूर्वक जनता से धन वसूल करती। इसके अलावा धन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए मालगुजारी बड़ी कठोरता और मतलब नृशंसता से वसूल की जाती थी। इससे बंगाल की जनता की दशा बहुत ज़्यादा दयनीय हो गई थी। ठीक है, और फिर अब भारतीय उद्योग धंधों का विनाश होना, वो तो होगा ही। बंगाल में कंपनी का अधिकार हो जाने से वहाँ के जो व्यापार पर भी उनका एक अधिकार हो जाता है। इससे भारतीय कारीगरों को अंग्रेजों के हाथ माल बेचने को बाध्य किया जाता है। कंपनी के अधिकारी ही देसी कारीगरों द्वारा बनाई गई वस्तुओं का मूल्य निर्धारित करते थे। इस नीति ने भारतीय उद्योग धंधों को भी नष्ट कर दिया। कंपनी के लिए अहितकारी सिद्ध होना, तो देखिएगा जो बंगाल का द्वैध शासन है इसे स्वयं कंपनी के लिए भी मतलब अहितकारी यह सिद्ध हुई। इससे कंपनी के कर्मचारियों के अत्याचारों में बड़ी वृद्धि होती है और भारत की जनता को अनेक मतलब कष्ट उठाने पड़ते हैं। और इसके अलावा मतलब ये है कि भाई अगला जो मतलब पॉइंट है कि कंपनी है वह मतलब और मतलब अंग्रेजों में उत्तरदायित्व का अभाव था। तो द्वैध शासन प्रणाली के अंतर्गत वास्तविक शक्ति तो अंग्रेजी कंपनी के हाथ में थी, जबकि प्रशासन का उत्तरदायित्व नवाब पर था। अतः अंग्रेज प्रशासन के उत्तरदायित्व से मुक्त हो गए। परिणामस्वरूप अंग्रेज प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने में तनिक भी रुचि नहीं लेते। इसके परिणामस्वरूप बंगाल में अशांति और अव्यवस्था फैलती गई।
कर्मचारियों में लोक कल्याण की भावना का अभाव। द्वैध शासन प्रणाली के फलस्वरूप कर्मचारी वर्ग में जनहित की भावना समाप्त हो गई। लगान वसूल करने वाले भारतीय एजेंट जनता का शोषण करते थे। क्यों? क्योंकि नवाब को लगान में से कोई भाग नहीं मिलता था, इसलिए वह लगान इकट्ठा करने में रुचि नहीं लेता था, जिसके परिणाम स्वरूप कर्मचारी बेईमान और भ्रष्ट हो गए थे। प्रशासन में अव्यवस्था और भ्रष्टाचार। द्वैध शासन व्यवस्था के फलस्वरूप प्रशासन में अव्यवस्था तथा भ्रष्टाचार का बोलबाला स्थापित हो गया। चारों ओर लूटमार होने लगी और प्रशासन को घोर कष्टों का सामना करना पड़ा। शासन की दुर्बलता के कारण संपूर्ण प्रांत में अराजकता फैल गई थी, अर्थात विदेशियों के हाथों में हमारे भारत का शासन आ गया था। अब देखिएगा 1770 का अकाल। इन कठिनाइयों के अलावा बंगाल की जनता को उसी समय दैवीय प्रकोपों का सामना करना पड़ा। 1770 ईस्वी में बंगाल में भयंकर अकाल पड़ा और महामारी भी फैल गई, जिससे इस प्रदेश की एक तिहाई जनसंख्या मौत का शिकार हुई। कलकत्ता, पटना, मुर्शिदाबाद की सड़कें लाशों से पट गई। स्थान स्थान पर दिन दहाड़े जंगली जानवर लाशों को नोचते और खाते थे। इस बारे में कंपनी के अधिकारी ने लिखा कि दुर्दशा के जो दृश्य देखने में आए वे इतने विभत्स हैं कि उनका वर्णन करना असंभव है। वास्तविक बात यह है कि कई स्थानों पर जीवित प्राणों मृतक प्राणियों को खाकर जीवित रहे। उन्हीं दिनों कंपनी के कर्मचारियों ने इस स्थिति का लाभ उठाकर अन्न पर भी एकाधिकार कर लिया और ऊंचे दामों पर बेचना शुरू कर दिया। इससे प्रजा को अन्य कष्ट उठाने पड़े। इस परिस्थिति में कंपनी ने अपनी पूरी मालगुजारी बड़ी निर्दयता से वसूल की। अतः इस बात में संदेह नहीं कि अकाल द्वैध शासन का ही परिणाम था। द्वैध शासन का अंत। तो द्वैध शासन के दुष्परिणामों को देखकर कंपनी के संचालकों ने गहरी चिंता व्यक्त की है और सन 1772 में वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाकर भारत भेजा गया और वारेन हेस्टिंग्ज ने द्वैध शासन को समाप्त कर दिया था, क्योंकि व्यवस्था सही नहीं थी। लोग यहाँ के जो भारत भारत के किसान लोग हैं, अन्य लोग हैं, उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय हो रही थी। लोग हैं वो भूखों मर रहे थे, अकाल पड़ रहा था। इस वजह से अब कंपनी को भी लग रहा था कि भाई यहाँ कुछ नहीं होने वाला है, तो फिर उन लोगों ने वारेन हेस्टिंग्स को भेजा और ये द्वैध शासन व्यवस्था इसको समाप्त किया। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने द्वैध शासन व्यवस्था के बारे में, उसकी मतलब लाभ और हानियों के बारे में और द्वैध शासन का अंत किसने किया, इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ा। ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो अच्छे से देखें और बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।